हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। स्वागत है सभी का online study zone में। तो फ्रेंड्स, आज हमारा जो वीडियो है थोड़ा सा हटकर होने वाला है। आज मैं इस वीडियो में कोई टेस्ट नहीं लेने वाला हूँ। एक मैंने बुक परचेज़ किया था और ये बुक आप देख सकते हैं। मैंने इस बुक को पूरे अच्छे तरीके से डिटेल तो अभी तक नहीं पढ़ा हूँ, लेकिन कुछ पन्ने इसके पढ़े और इसका कंटेंट मैंने देखा, काफ़ी थोड़ा सा अच्छा लगा। और ये देखिए घटना चक्र की तरफ से, और आपको पता है घटना चक्र काफ़ी ट्रस्टेड बुक है, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये बिहार एसआई के लिए जो कि फर्स्ट एडिशन इन लोग का है घटना चक्र की तरफ से। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ये बुक जो मैंने दो से तीन दिन पहले परचेज़ किया था, काफ़ी अच्छी तरह से मैंने इसको तो पढ़ा नहीं, लेकिन जो भी मैंने कंटेंट अभी इसमें पढ़ा, कुछ पन्ने इसके पढ़े, लेकिन काफ़ी अच्छी चीज़ें इसमें दी गई हैं और बिल्कुल एग्ज़ाम्स के पैटर्न पे। तो मैं आपको इसके बारे में कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ कि ये बुक कैसा है, और इसके बारे में अगर पूरी डिटेल्स में वीडियो देखना चाहेंगे तो मैं उसके लिए भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये देखिए बुक में क्या-क्या चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। ये प्रैक्टिस सेट नहीं है, ये एक प्रकार का अध्ययन सामग्री है, यानी कि स्टडी मटेरियल इसमें दी गई है अलग-अलग सब्जेक्ट्स की। जैसे कि सब्जेक्ट्स को क्या-क्या कवर किया गया, जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो सभी सब्जेक्ट्स को इसमें कवर किया गया। जैसे बिहार की चीज़ें दी गई है और ज़्यादा डीपली बिहार के नहीं दिया, बिहार एक दृष्टि में, और इससे ज़्यादा डीपली आपको पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। ये बीपीएससी नहीं है, बिल्कुल आपका ये बीपीएसएससी है, यानी कि बिहार जो एसआई है उसमें जिस लेवल का बिहार का क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सभी चीज़ें इसमें कवर किया गया, ठीक है। उसी तरह से हिस्ट्री भी है, पॉलिटी भी दिया गया, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, वो सभी टॉपिक्स कवर किए गए, साइंस भी इसमें इंक्लूड किया गया जो एग्जाम्स के ओरिएंटेड है, ठीक है। और ये मैं आपको बुक बता दूं फ्रेंड्स, ये ऑन लाइनर टाइप का दिया गया, वन लाइनर करके सारे क्वेश्चंस को अरेंज किया गया बिल्कुल अच्छे तरीके से। और देखिए एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि यहाँ पे इस बुक में टोटल दो सौ सोलह पेजेस हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका जो मैंने ज़्यादा डीपली इस वीडियो में नहीं बताया, सिर्फ और सिर्फ छोटा सा एक रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। अगर आप कहेंगे कि इस बुक के पूरी अच्छे तरीके से डिटेल में बताइए कि क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं, तो बुक के कवर पेज के साथ साथ मैं आपको पूरी बुक ही दिखा दूंगा कि किस तरह से दी गई है, ठीक है। तो देखिए कुछ पेजेस स्टार्टिंग जो किया गया वो बिहार एक दृष्टि में स्टार्ट किया गया, और यहाँ पे अट्ठारह पेजेस में, तीन से लेकर के अट्ठारह पेजेस में बिहार को कवर किया गया। बिहार के जो इंपॉर्टेंट है, जैसे जलप्रपात है, मैंने बिहार का ही पढ़ा था, तो जलप्रपात दिया गया, नदियाँ दी गई हैं, इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं वो दिया गया, जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो सभी चीज़ें इसमें कवर किया गया, ठीक है। उसी तरह से हम पढ़ सकते हैं कि भारत और विश्व का इतिहास भी कवर किया गया, और उसी तरह से अलग-अलग सब्जेक्ट्स को यहाँ पे देखते हुए कवर करते हुए चला गया। साथ में कंप्यूटर जो सब्जेक्ट है वो भी इसमें इंक्लूड किया गया। तो ये कितना उपयोगी रह सकता है, तो मैं आपको बता दूं कि फ्रेंड्स अगर आप इसको कवर कर लेते हो तो काफ़ी अच्छी चीज़ें आपके पास ये मिल जाएगी। मैं ऐसा नहीं है कि फ्रेंड्स कोई बुक को मैं जो कि प्रमोट कर रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने इस खुद से खुद को इसको परचेज किया था थोड़ा देखने के लिए, क्योंकि घटना चक्र का न्यू एडिशन आया था, फर्स्ट एडिशन है, तो मैंने सोचा कि चलो इसको देख लेते हैं कि किस तरह से ये बुक है। तो काफ़ी कम कीमत में मुझे बुक मिला, लेकिन काफ़ी अच्छी बुक है। अगर आप कहेंगे कि इसके बारे में आप अच्छी तरीके से वीडियो बना करके पूरा पेज बाई पेज आपको दिखा दूंगा कि किस तरह से, और उसके बाद आप जो बताएंगे आप उसके तरह से हम करेंगे। यानी कि अगर आप कहेंगे कि इस वीडियो के थ्रू इस बुक को कवर किया जाए तो मैं वो भी करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि काफ़ी अच्छी चीज़ इसमें दी गई है, ठीक है। मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि वन लाइनर फॉर्म में काफ़ी अच्छी चीज़ें दी गई। जिस तरह से आपने स्पीडी पढ़ा है, स्पीडी में जिस तरह से वन लाइनर फॉर्म में लिखे गए क्वेश्चंस, उसी तरह से इसमें भी लिखे गए, ठीक है। वीडियो अगर कैसी लगी नीचे कमेंट्स करके जरूर बताएगा, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं तो नीचे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आप इस वीडियो यानी कि इस बुक का रिव्यू देखना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको बना दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज हमारा टेस्ट तो नहीं आया, लूसेंट बुक का जो टेस्ट आता है वो तो नहीं आया, लेकिन मैं आपके साथ होमवर्क शेयर कर लेता हूँ, ठीक है। होमवर्क आपको क्या क्या चीज़ें कल कवर करना है पाँच अप्रैल को, तो हिस्ट्री में मुगल साम्राज्य स्टार्ट करते हुए बाबर, हुमायूं और अकबर, इन तीन टॉपिक्स को कवर कीजिएगा, ठीक है ना। Geography की बात करें तो Geography में महाद्वीप, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया, इन दो टॉपिक्स को कवर करेंगे, ठीक है। और उसी तरह से अगर हम बात करें पॉलिटी, तो पॉलिटी में संविधान के जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद है, मैं आपको बता रखा हूँ कि अनुच्छेद को किस तरह से कवर करना है, आप उनको कीजिएगा, ठीक है ना। और फिजिक्स में, फिजिक्स आपको उष्मा दे रहे हैं, उष्मा लूसेंट सब्जेक्टिव पेज नंबर दो सौ देखिएगा, उसमें आपको उष्मा मिल जाएगा, हीट चैप्टर को पढ़ेंगे। करंट अफेयर्स नवंबर दो हज़ार बीस को अच्छे तरीके से एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा। करंट अफेयर्स में कोई भी ढिलाई नहीं करना है, क्योंकि करंट अफेयर्स बिहार एसआई एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये बन जाता है आपका पोर्शन, ठीक है। क्योंकि पच्चीस से तीस क्वेश्चंस जो होंगे वो एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। अगर आप यहाँ से बीस क्वेश्चंस भी कवर कर लेते हैं, पकड़ लेते हैं एग्जाम्स में, तो मान के चलिए कि फ्रेंड्स आपका सिलेक्शन के काफ़ी नज़दीक हो जाएंगे आप। इस तरह से करंट अफेयर्स पे पूरा का पूरा फोकस कीजिए और हो सके तो जितना हो सके आप करंट अफेयर्स को अच्छे से पढ़िए, ठीक है। तो ये रहने वाला कल का होमवर्क। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को यहीं पे रोकते हैं और बाकी जो मैंने आपको वीडियो में बताया उस बुक के बारे में नीचे कमेंट्स करके बताइएगा कि आपकी क्या राय है। तो हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.